हेलो, गुड गुड मॉर्निंग बच्चों, टेंथ क्लास। और मैं जॉन मैम बोल रही हूँ, आपकी social science की मैम। तो एक बार फिर से मैं आप सभी टेंथ क्लास के बच्चों का इस ऑनलाइन social science की क्लास में स्वागत करती हूँ बच्चों। तो पिछले दिनों हम लोगों ने geography की जो आपका लेसन फिफ्थ है, यानी अध्याय पाँच khanij aur urjaa sansadhan, ये लेसन हम लोगों ने पिछले दिनों शुरू किया था और इसका हम लोगों ने बच्चों भाग एक, पार्ट वन जो है वो पढ़ लिया था। तो पार्ट वन में हम लोगों ने देखा था खनिज क्या है, है ना, खनिज के जो प्रकार हैं, ठीक, उनके बारे में पढ़ा था। फिर खनिज कहाँ से उपलब्ध होते हैं वो हम लोगों ने देखा था। और उसके बाद आज हम लोग जो हैं भाग दो में यानी part-2 में पढ़ेंगे जो हमारे लौह खनिज आलौह खनिज जो हैं, ठीक है, यानी धात्विक और आधात्विक जो खनिज हैं उनके बारे में। तो आज हम लोग पढ़ेंगे बच्चों लौह खनिज और आलौह खनिज के बारे में, ठीक। तो सबसे पहला आता है, हम लौह खनिज देखेंगे। तो लौह खनिज में दो प्रमुख खनिज हैं और वो है हमारा लौह अयस्क यानी आयरन ओर और दूसरा है मैंगनीज, है ना। तो और आलौह खनिज में दो खनिज हैं मेन, वो है आपका तांबा यानी कॉपर और दूसरा है बॉक्साइट यानी बॉक्साइट। तो सबसे पहले हम लोग लौह खनिज पढ़ेंगे। तो लौह खनिज में सबसे पहला खनिज कौन सा है? लौह अयस्क यानी आयरन ओर। तो आयरन ओर यानी लौह अयस्क के बारे में हम लोग शुरू करेंगे। बच्चों लौह अयस्क यानी लोहा जो है वो आधारभूत खनिज माना जाता है। क्यों? क्योंकि लोहे का इस्तेमाल जो है वो औद्योगिक है ना विकास में किया जाता है, उद्योगों में बहुत ज़्यादा किया। यानी एक तरह से कहें तो ये औद्योगिक विकास की रीढ़ है। यानी लोहे पे हमारे बहुत सारे छोटे बड़े उद्योग क्या हैं, आधारित हैं, निर्भर हैं, है ना। तो इसलिए लौह अयस्क जो है वो सभी का क्या माना जाता है, आधार माना जाता है, यानी औद्योगिक विकास की रीढ़ जो है वो मानी जाती है। भारत में जो लोहा है मुख्य रूप से वो दो प्रकार का मिलता है। अब वो दो प्रकार हैं हमारे, मैग्नेटाइट और हेमटाइट, है ना। तो हेमटाइट और मैग्नेटाइट ये दो तरह के दोनों बढ़िया किस्म के लोहा हैं। अगर हम मैग्नेटाइट लोहा देखें तो ये सबसे उच्च कोटि का यानी बेस्ट क्वालिटी का लोहा होता है, क्योंकि इसमें लोहांश जो है वो सत्तर प्रतिशत तक जो है वो पाया जाता है, यानी लोहे की मात्रा इसमें सेवेंटी परसेंट तक होती है। और साथ ही बच्चों इसमें चुंबकीय गुण पाए जाते हैं, तो इसलिए सबसे बेस्ट यानी बढ़िया या सर्वोत्तम श्रेणी का लोहा जो है वो मैग्नेटाइट है, ठीक है, जो भारत में पाया जाता है। दूसरा जो है वो है हेमटाइट। हेमटाइट भी आपका बढ़िया किस्म का लोहा है, ठीक है, यानी मैग्नेटाइट के बाद सेकेंड नंबर पर ये आता है बच्चों। इसमें मैग्नेटाइट की तुलना में अपेक्षा लोहांश यानी लोहे की मात्रा थोड़ी कम होती है। इनमें इसमें लोहे की मात्रा 50 से लेकर 60 प्रतिशत यानी 50 से लेकर 60 परसेंट जो तक होती है। तो भारत में मुख्यतः ये दो प्रकार के लोहे जो हैं वो पाए जाते हैं, मैग्नेटाइट और हेमटाइट। अब चलते हैं भारत में लोहा का जो क्षेत्र है वो क्या है। तो भारत में लोहा कई क्षेत्रों में मिलता है। तो मुख्यतः लोहे के आ, कुछ प्रमुख पेटियां हैं, है ना, जिसमें आ, इन क्षेत्रों को बांट दिया गया है। तो मुख्य रूप से लौह अयस्क यानी लोहे की भारत में चार पेटियां हैं, है ना, बेल्ट, पेटियों को इंग्लिश में बेल्ट बेल्ट बोलते हैं। तो पहला जो पेटी है, पहली जो बेल्ट है वो है हमारी उड़ीसा, उड़ीसा और झारखंड की पेटी। दूसरी बेल्ट है या पेटी है दुर्ग बस्तर चंद्रपुर पेटी। थर्ड जो है बल्लारी, चित्रदुर्ग, चिकमंगलूर और तुमकुरु, है ना। और चौथी पेटी है महाराष्ट्र और गोवा की पेटी। तो भारत में लौह अयस्क की ये क्या है बच्चों, चार पेटियां हैं। अगर हम इन पेटियों को मैप में देखें तो ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आएगा, क्योंकि social science के geography में मैप के बिना, है ना, भूगोल का अध्ययन, है ना, ज़्यादा आसान नहीं हो पाता। तो मैप से अगर हम पढ़ें तो ज़्यादा ईज़िली समझ में आता है। तो सबसे पहला क्षेत्र कौन सा है बच्चों, वो है हमारा उड़ीसा और झारखंड वाला। तो ये है आपका पहला, मैंने नंबर डाल दिया है, पहला नंबर। तो ये है उड़ीसा और ये है झारखंड। तो पहली जो पेटी है वो है उड़ीसा और झारखंड की पेटी। तो उड़ीसा और झारखंड की जो पेटी है इसमें हेमटाइट किस्म का जो लोहा है पाया जाता है, ठीक है बच्चों। और उड़ीसा में जहाँ पर लोहा मिलता है उसमें देखिए मैंने लिख रखा है, ये रेड से मैंने दिखाया है। तो एक पहला जो है वो है मयूरभंज, है ना। दूसरा जो क्षेत्र है वो है क्योंझर। तो मयूरभंज और क्योंझर ये उड़ीसा के लौह अयस्क यानी लोहा उत्पन्न करने वाले प्रमुख केंद्र हैं। मयूरभंज में जो है बच्चों और आपका जो क्योंझर है, यहाँ पर एक बहुत बड़ी लोहे की खान है जिसको हम बादाम पहाड़ के नाम से जानते हैं। तो बादाम पहाड़ के खदानों से यहाँ लोहा जो है वो निकाला जाता है। झारखंड की अगर हम बात करें बच्चों, तो झारखंड में जो लोहा का उत्पादन है यानी लौह अयस्क, वो सिंहभूमि जिले में, सिंहभूमि डिस्ट्रिक्ट है, जिला है, और यहाँ पर गुआ की खान, गुआ की खान, ये मैंने रेड से त्रिभुज बना रखा, तो गुआ की खान और एक और है जिसको हम नोआ मंडी बोलते हैं, तो गुआ और नोआ मंडी की खान से सिंहभूमि जिले में राज झारखंड में लोहा यानी लौह अयस्क जो है वो निकाला जाता है। तो ये हो गई पहली पेटी आपकी उड़ीसा और झारखंड की पेटी। सेकेंड पेटी क्या है बच्चों? सेकेंड पेटी है आपकी दुर्ग, बस्तर और चंद्रपुर में पेटी। दुर्ग, बस्तर और चंद्रपुर पेटी, यानी ये पेटी जो है वो दो राज्यों में फैली है। कौन कौन से? एक है छत्तीसगढ़ और दूसरा है महाराष्ट्र। दुर्ग और बस्तर बच्चों छत्तीसगढ़ में है और चंद्रपुर जो है वो महाराष्ट्र में है। तो दो राज्यों में ये पेटी फैली है, छत्तीसगढ़ और चंद्रपुर। तो छत्तीसगढ़ में जहाँ से लोहा निकाला जाता है उसमें है आपकी बैलाडीला की खान। बैलाडीला की खान जो है वो छत्तीसगढ़ के बस्तर ज़िले में है। ठीक, बैलाडीला की खान का नाम भी बहुत अजीब रोचक ढंग से रखा गया है। बैलाडीला में बच्चों जो पहाड़ियाँ पाई जाती हैं, जो पहाड़ी है उसका जो आकार है वो बहुत कुछ जो बैल होता है ना, बैल की पीठ पे जो कुबड़ होता है उसके समान है यहाँ पाई जाने वाली पहाड़ी का, इसलिए इसको यहाँ पर इसका नाम जो है वो इस खान का बैलाडीला रख दिया गया है ना। तो बैलाडीला मतलब बैल की कुबड़ की तरह यहाँ जो पहाड़ी पाई जाती है वो है, इसलिए इसको बैलाडीला की खान कहते हैं। तो बस्तर और दुर्ग ये छत्तीसगढ़ के दो प्रमुख क्या हैं, लोहा उत्पन्न करने वाले क्षेत्र, जिसमें बस्तर सबसे बड़ा केंद्र है बच्चों। और महाराष्ट्र की अगर हम बात करें बच्चों, तो महाराष्ट्र में लोहा निकाला जाता है, लोहा अयस्क का उत्पादन होता है, वो होता है आपका कहाँ पर, चंद्रपुर जिले में। ठीक है, यहाँ पर जो लोहा है वो ज़्यादातर जो है वो आपका इस्पात का जो कारखाना यानी स्टील का जो कारखाना है, जैसे छत्तीसगढ़ में भिलाई का कारखाना ना स्टील का, वहाँ इस इस्पात का प्रयोग होता है। और बाकी जो लोहा है वो यहाँ से विशाखापट्टनम, ये बंदरगाह है, पत्तन है, तो विशाखापट्टनम बंदरगाह से बाकी लोहा जो है वो निर्यात कर दिया जाता है। कहाँ निर्यात किया जाता है? जापान और दक्षिणी कोरिया को निर्यात किया जाता है। तो छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र का ज़्यादातर लोहा इस्पात के कारखानों में इस्तेमाल होता है और शेष लोहा जो है जापान और दक्षिणी कोरिया को इस विशाखापट्टनम बंदरगाह से भेजा जाता है। तीसरी पेटी कौन सी है बच्चों? तीसरी पेटी है आपकी बलारी और चित्रदुर्ग, है ना। तीसरी पेटी है बलारी, चित्रदुर्ग, चिकमंगलूर और तुमकुर पेटी। ये सभी कर्नाटक में है, यानी ये पेटी आपकी कर्नाटक में, देखिए नंबर मैंने डाल रखा है, बलारी, चित्रदुर्ग, चिकमंगलूर और तुमकुर, ये चारों जो केंद्र हैं ये आपके कर्नाटक में हैं, है ना, कर्नाटक में फैले हुए हैं। ठीक है, तो ये पेटी ज़्यादातर किस राज्य में है? कर्नाटक राज्य में है। कर्नाटक में जो सबसे बड़ी खान है बच्चों लोहे की, वो है कुद्रेमुख। कुद्रेमुख जो है वो सबसे बड़ी खान है। तो कुद्रेमुख नाम भी जो है बहुत ही रोचक ढंग से रखा गया है। यहाँ पश्चिमी घाट में जो सबसे ऊंची पहाड़ी है उसका जो आकार है, कुदरे का मतलब होता है कन्नड़, कन्नड़ भाषा में कुदरे का मतलब होता है घोड़ा, है ना। तो जो यहाँ पहाड़ी पाई जाती है, जो सबसे ऊंची चोटी है, उसका जो आकार है वो बहुत कुछ घोड़े, है ना, घोड़े के जैसा है, उसके घोड़े के मुख जैसा है, है ना, उसका आकार, इसलिए इसको कुद्रेमुख बोला गया। इस खान का नाम कुद्रेमुख रखा गया। तो ये कर्नाटक की सबसे महत्वपूर्ण, सबसे बड़ी खान है। सबसे ज़्यादा लोहे का जमाव यहीं पर जो है वो पाया जाता है। इसके अलावा आपका बेलारी है, चित्रदुर्ग है, तुमकुर है, चिकमंगलूर है। यहाँ पर लोहा इस्पात जो है, यानी सॉरी लौह अयस्क जो है वो उत्पादन किया जाता है। कर्नाटक में भी ज़्यादातर लोहा, यहाँ जो कर्नाटक में लोहा स्टील का कारखाना है भद्रावती में, वहाँ इस्तेमाल होता है। और साथ ही बाकी जो लोहा है वो मैंगलोर, मैंगलोर न्यू मैंगलोर जो बंदरगाह है वहाँ से ये क्या कर दिया जाता है, निर्यात किया जाता है। न्यू मैंगलोर बंदरगाह से ये क्या किया जाता है, निर्यात भी किया जाता है। अब आता है हमारा तीसरा क्षेत्र हो गया। चौथा क्षेत्र कौन सा है? महाराष्ट्र और गोवा की पेटी। महाराष्ट्र और गोवा की पेटी जो है वो इन दो राज्यों में है, महाराष्ट्र में और गोवा में है। ठीक है, इस पेटी के अंतर्गत महाराष्ट्र में रत्नागिरी, रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट है, रत्नागिरी से लोहे का उत्पादन होता है। और गोवा में तो बच्चों कई सारी लोहे की क्या है, खाने हैं, जहाँ से लोहा का उत्पादन होता है। गोवा का ज़्यादातर लोहा जो है वो गोवा का एक बंदरगाह है, उस बंदरगाह का नाम है, पत्तन का नाम है मरमगांव, है ना। तो मरमगांव जो बंदरगाह है वहाँ से गोवा का ज़्यादातर, है ना, पूरा का पूरा लोहा जो है वो क्या कर दिया जाता है, दूसरे देशों को निर्यात किया जाता है। तो ये हो गई लौह अयस्क की चार पेटियाँ। पहला हम लोगों ने पढ़ा उड़ीसा और झारखंड की पेटी, दूसरा हम लोगों ने देखा छत्तीसगढ़ और आपका महाराष्ट्र की बेटी पेटी यानी बैलाडीला दुर्ग और चंद्रपुर की पेटी, तीसरा हम लोगों ने देखा बेलारी, चित्रदुर्ग, तुम चिकमंगलूर और तुमकुर की पेटी जो कर्नाटक राज्य में है, और चौथा हम लोगों ने देखा महाराष्ट्र और गोवा की पेटी। अब चलते हैं बच्चों, दूसरा जो हमारा खनिज है लौह खनिज, वो है हमारा मैग्नीज। लोहा के बाद दूसरा खनिज है मैग्नीज। मैग्नीज उत्पन्न करने वाले जो राज्य हैं वो हम लोग देखेंगे और साथ ही देखेंगे मैग्नीज का क्या उपयोग है, क्योंकि बच्चों बोर्ड में मैग्नीज का उपयोग भी पूछा जाता है, ठीक है। तो मैग्नीज जो है बच्चों एक बहुत महत्वपूर्ण खनिज है, कभी इसको बोला जाता है बहुउपयोगी खनिज, क्योंकि इसका एक नहीं बहुत सारा इस्तेमाल है। जैसे हमने कुछ उपयोग आपके आ, लिखे हैं, बताए हैं, जैसे पहला सबसे ज़्यादा इसका उपयोग यानी इस्तेमाल इस्पात बनाने में यानी स्टील बनाने में किया जाता है। लोहे के साथ मिक्स करके मैग्नीज को स्टील बनाया जाता है। स्टील आप जानते हैं ना, घर में जो बर्तन वगैरह हमारे होते हैं, ठीक है। और दूसरा इसका उपयोग है ब्लीचिंग पाउडर बनाया जाता है, कीटनाशक दवाइयाँ बनाई जाती, और जो पेंट होता है ना, पेंट पेंट इससे क्या किए जाते हैं, बनाए जाते हैं। तो मैग्नीज के एक नहीं बहुत सारे क्या हैं, उपयोग हैं बच्चों। भारत में मैग्नीज का उत्पादन कहाँ होता है, किन राज्यों में मैग्नीज का उत्पादन किया जाता है? तो भारत में मैग्नीज उत्पन्न करने वाले ये पाँच बहुत बड़े राज्य हैं। पहला है उड़ीसा, दूसरा है मध्य प्रदेश, तीसरा है महाराष्ट्र, चौथा है कर्नाटक और पांचवा है आंध्र प्रदेश। उड़ीसा जो है वो भारत का सबसे बड़ा मैग्नीज उत्पादक राज्य है। उड़ीसा में जहाँ मैग्नीज निकाला जाता है उसमें है क्योंझर और सुंदरगढ़, मध्य प्रदेश में है बालाघाट, महाराष्ट्र में है नागपुर और भंडारा, कर्नाटक में है शिमोगा और आंध्र प्रदेश में कुरनूल और कुडप्पा। इन क्षेत्रों को हम लोग मैप में भी देख लेते हैं। तो पहला राज्य आता है आपका, वो कौन सा राज्य है बच्चों? पहला हमारा है उड़ीसा। उड़ीसा ये है, तो ये है पहला राज्य। तो उड़ीसा में क्या है बच्चों? क्योंझर और सुंदरगढ़, ये मैग्नीज उत्पन्न करने वाले राज्य हैं। दूसरा राज्य कौन सा है?
मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में है सबसे बड़ा केंद्र, वो है हमारा बालाघाट। तीसरा राज्य कौन सा है? वो है हमारा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में भंडारा और नागपुर ये सबसे ज़्यादा मैंगनीज का उत्पादन करते हैं। उसके बाद चौथा राज्य है हमारा कर्नाटक। तो कर्नाटक में शिमोगा में मैंगनीज का उत्पादन किया जाता है। पांचवा राज्य है हमारा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में कुरनूल और कुडुप्पा, ये वो राज्य हैं बच्चों जहाँ से भारत में मैंगनीज का उत्पादन किया जाता है। तो बच्चों ये मैप मैं इसलिए आपको भर के दिखा रही हूँ क्योंकि ये मैप आपके मानचित्र के लिए भी इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। तो ये हो गए हमारे पांच मैंगनीज उत्पन्न करने वाले राज्य। पहला हो गया आपका उड़ीसा, जहाँ क्योंझर और सुंदरगढ़ हैं। दूसरा है मध्य प्रदेश, जहाँ बालाघाट सबसे बड़ा केंद्र है। तीसरा है महाराष्ट्र, जहाँ भंडारा और नागपुर है। चौथा है हमारा कर्नाटक, जहाँ शिमोगा से मैंगनीज निकाला जाता है। और पांचवा है आंध्र प्रदेश, जहाँ कुडुप्पा और कुरनूल जिलों से मैंगनीज का उत्पादन किया जाता। तो ये दो हो गए बच्चों आपके लौह खनिज, है ना। दो क्या हो गए आपके लौह खनिज। अब आता है अलौह खनिज। अलौह खनिज जो है उनमें दो हैं मेन, एक तांबा और दूसरा है बॉक्साइट। तो तांबा यानी कॉपर हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे। आपने तांबा देखा होगा ना बच्चों, घर में तांबे के बर्तन होते हैं, बिजली के जो तार वगैरह होते हैं उसमें भी तांबे का इस्तेमाल किया जाता है। तो तांबा एक कैसा है, बहुत ही मुलायम, लचीला और ऊष्मा और आपका ताप का सुचालक है, ठीक है। और इसको हम आसानी से मोड़ सकते हैं, मुड़ने वाला लचीला धातु है, खनिज है ये, है ना। तो अपने लचीलेपन के लिए चूँकि बिजली आ, क्या सॉरी ऊष्मा का और ताप का चालक है, सुचालक है, तो इसलिए इसका इस्तेमाल कई चीज़ों में किया जाता है। ख़ास तौर से जो हमारे बिजली और इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान है उसमें तांबे का बहुत प्रयोग किया जाता है। तो तांबे के कई सारे उपयोग हैं। सबसे पहला उपयोग कि जो बिजली के तार हैं उनको बनाने में तांबे का ही इस्तेमाल होता है। दूसरा, जो हमारे घरों में इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान है बच्चों, उन सभी इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान में भी तांबे का प्रयोग किया जाता है। रसायन उद्योग जो है इसमें तांबा बन का प्रयोग होता है। इसके अलावा तांबे के बर्तन, तांबे के आभूषण और तांबे की मूर्तियां आदि भी बनाई जाती। तो तांबे के ये क्या हैं बच्चों, उपयोग हैं। अब चलते हैं हम लोग भारत में तांबे का उत्पादन किन राज्यों में किया जाता है। तो भारत में तांबा उत्पन्न करने वाले तीन सबसे महत्वपूर्ण या प्रमुख राज्य हैं बच्चों। ये तीन प्रमुख राज्य कौन से हैं?
एक है आपका मध्य प्रदेश, दूसरा है आपका झारखंड और तीसरा है आपका राजस्थान। मध्य प्रदेश में बालाघाट, झारखंड में सिंहभूमि और राजस्थान में खेतड़ी जो है वहाँ से तांबे का क्या किया जाता है, उत्पादन किया जाता है। तो मध्य प्रदेश का जो बालाघाट है ये सबसे ज़्यादा तांबा उत्पन्न करता है, यानी यहाँ लगभग 52 परसेंट भारत का तांबा जो है वो निकाला जाता है। मैप में हम इन क्षेत्रों को देख लेते हैं तो मैप में तांबा उत्पन्न करने वाले ये तीन राज्य हैं। पहला है आपका कौन सा राज्य है, वो है हमारा मध्य प्रदेश, ठीक। दूसरा हमारा कौन सा है, झारखंड। तीसरा हमारा कौन सा है, राजस्थान। तो मध्य प्रदेश में बालाघाट सबसे बड़ा क्षेत्र है जहाँ से तांबा उत्पन्न किया जाता है। बिहार झारखंड में सबसे ज़्यादा तांबा जिस क्षेत्र से निकाला जाता है वो है हमारा सिंहभूमि। ये मैंने रेड कलर से दिखाया है, ठीक है। ये रेड वाला जो है वो है हमारा तांबा उत्पन्न करने वाला क्षेत्र। तो सिंहभूमि झारखंड में, बालाघाट मध्य प्रदेश में और खेतड़ी, खेतड़ी बच्चों राजस्थान में। खेतड़ी जो है बड़ी प्रसिद्ध है, है ना, अलग से भी खेतड़ी पे क्वेश्चंस वगैरह आ जाते हैं, ठीक है। तो खेतड़ी सबसे प्रसिद्ध खान है। ये आपके राजस्थान में एक जिला है, डिस्ट्रिक्ट है झुंझुनू, तो वहाँ है खेतड़ी, जहाँ से तांबा क्या है निकाला जाता है। तो ये है बच्चों तांबा का उपयोग और तांबा उत्पन्न करने वाले राज्य। अब चलते हैं अलौह खनिज में दूसरा खनिज है वो है बॉक्साइट। बॉक्साइट, तो बॉक्साइट बच्चों हम लोगों के घर में, आपके घर में भी एल्युमिनियम के बहुत सारे बर्तन होते हैं ना। तो एल्युमिनियम जो हम धातु देखते हैं, एल्युमिनियम वास्तव में बॉक्साइट खनिज से ही प्राप्त होता है। यानी बॉक्साइट जो है वो एल्युमिनियम का अयस्क है। इससे हमको एल्युमिनियम धातु की क्या होती है, प्राप्ति होती है, है ना। और एल्युमिनियम के अलावा बॉक्साइट एल्युमिनियम का फिर इस्तेमाल किया जाता है कई चीज़ों में, जैसे वायुयान के पुर्जे बनाने में, जो हमारा ऑटोमोबाइल्स का उद्योग यानी मोटर गाड़ी बनाने के जो उद्योग हैं, बिजली के जो उपकरण हैं या बिजली विद्युत जो उद्योग है, है ना, उसमें ताम बॉक्साइट यानी एल्युमिनियम का प्रयोग होता है। और एल्युमिनियम के हम जो घर में बर्तन इस्तेमाल करते हैं वो बनाए जाते हैं। तो ये है बॉक्साइट का उपयोग। तो बॉक्साइट जो है वो एल्युमिनियम का क्या है, अयस्क है, यानी एल्युमिनियम धातु की प्राप्ति हमको बॉक्साइट से होती है। और फिर एस, इस एल्युमिनियम का इस्तेमाल कई चीज़ों के बनाने में किया। आपने देखा होगा एल्युमिनियम भी तांबे की तरह बड़ा मुलायम होता है ना, और लचीला होता है, उसको आसानी से हम मोड़ सकते हैं, ठीक है।
और ये भी विद्युत का, ताप का चालक होता है, सुचालक होता है, ऊष्मा का सुचालक होता है। तो बिजली के उपकरणों में भी इसका प्रयोग इसीलिए किया जाता है। भारत में बॉक्साइट कहाँ कहाँ उत्पन्न होता है? तो भारत में बॉक्साइट उत्पन्न करने वाले जो राज्य हैं उनमें है ये पांच प्रमुख राज्य: उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड एवं बिहार और महाराष्ट्र। उड़ीसा में जो सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पन्न करने वाला राज्य है वहाँ कोरापुट में है ना, कोरापुट जगह है, वहाँ से निकाला जाता है। मध्य प्रदेश में कटनी और अमंग, अमरकंटक की जो पठार है या पहाड़ी, वहाँ से, उस क्षेत्र से। और तीसरा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में जो मैकाल है, मैकाल क्षेत्र से। और झारखंड में आपका सिंहभूमि जिला है और रांची है, पलामू है, गिरिडीह है, इन क्षेत्रों से। और बिहार में मुंगेर और गया से, ठीक। और महाराष्ट्र में रत्नागिरी से बॉक्साइट का क्या किया जाता है, उत्पादन किया जाता है। मैप में हम दिखा देते हैं आपको इन क्षेत्रों को। तो सबसे पहला केंद्र हमारा कौन सा है, वो है उड़ीसा। तो उड़ीसा पहला राज्य है और उड़ीसा में कोरापुट में बॉक्साइट का किया जाता है, निकाला जाता है। मध्य प्रदेश में आपका कटनी अमरकंटक से, छत्तीसगढ़ में मैकाल से और झारखंड में आपका रांची, रांची है, लोहरदगा है, बिहार में मुंगेर है, यहीं पास में गया है और महाराष्ट्र में रत्नागिरी। तो ये वो राज्य हैं, वो क्षेत्र हैं जहाँ से मैग्नीज का क्या किया जाता है, उत्पादन की, सॉरी बॉक्साइट का उत्पादन जो है वो किया जाता है। तो उड़ीसा बॉक्साइट उत्पन्न करने में भी भारत में सबसे आगे है, ठीक, मैग्नीज में भी सबसे आगे है और बॉक्साइट में। उसके बाद मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ है ना, आपका झारखंड और रत्नागिरी। तो बच्चों आज के लिए इतना ही पढ़ते हैं। अगले वीडियो में हम लोग जो हमारे आधात्विक खनिज है, ये हमारे सब क्या हो गए, धात्विक खनिज। अब अगले वीडियो हम लोग आधात्विक खनिज के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग अभ्रक के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you बच्चों।